एक दिन एक चिडिया चिडे से बोली, मुझे छोड़ कर कभी उड़ तो नहीं चाओगे। चिडे ने कहा उड़ जाओं तो तुम पकड लेना। चिडिया बोली, मैं तुम्हें पकड तो सकती हूँ पर फिर पातो नहीं सकती। ये सुन चिडे की आँखों से आशू आ गए और उसने अपने सारे पंक तोड़ दिये। फिर चिडिया से बोला, अब हम हमेशा साथ रहेंगे। एक दिन जूर से तुफान आया, चिडे ने चिडिया से कहा, जाओ तुम उड़ जाओ, मेरे तो पंक नहीं है, मैं उड़ नहीं सकता। अपना खयाल रखना ये कहकर चिडिया उड़ गई, जब तुफान थमा तो चिडिया वापस आई, उसने देखा चिड़ा मर चुका था, और एक डाली पर लिखा था, काश, वो एक बार तो कहती कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकती, तो शायद मैं तुफान के आने से पहल करो, तो जीवन भर निभाओ, एक बार राधा ने क्रिश्न से पूछा, गुस्सा क्या है, क्रिश्न ने खुबसूरत जवाब दिया, किसी के गलती की सजा खुद को देना, राधा ने क्रिश्न से पूछा, दोस्त और प्यार में क्या अंतर होता है, क्रिश्न ने मुस्कुर प्यार सोना है और दोस्त हीरा, सोने तूटकर दुबारा बन सकता है मगर हीरा नहीं। राधा ने पूछा मैं कहा कहा हूँ। क्रिश्ना ने कहा मेरे दिल में, मेरी सासों में, मेरी धड़कन में, मेरे तन मन में। तुम हर जगा हो राधे राधा ने फिर पूछा तो फिर मैं कहां नहीं हूँ कृष्णा ने कहा मेरी तिस्मत में राधा ने फिर कृष्णा से पूछा प्यार का असली मतलब क्या होता है कृष्णा ने हसकर कहा जहां मतलब होता है वहाँ प्यार कहा होता है कोई भी मनुष्य किस बात को किस तरह से समझता है ये उसकी मानसिक्ता तै करती है कोई दूसरों की थाली से छीन कर खाने में अपनी शान समझता है तो कोई अपनी थाली से दूसरों को निवाला खिला कर संतुस्ट होता है सारा खेल संसकारों समझ और मानसिक्ता का ही तो है लेकिन ये बात तो तै है कि छीन कर खाने वालों का कभी पेट नहीं भरता और बांट कर खाने वाले कभी भूके नहीं मरते कर्म का थपड इतना भारी और भयंकर होता है कि हमारा जमा किया हुआ पुन्य कब खतम हो जाए पता ही नहीं चलता फिर तो राजा को भी भीक मागनी पड़ जाती है इसे लिए किसी के साथ छल कपट करके उसकी आत्मा को कभी न दुखाए अकेले हम बून्ध है मिल जाएं तो सागर है अकेले हम धागा है मिल जाएं तो चादर है अकेले हम कागज है मिल जाएं तो किताब है अकेले हम शब्द है मिल जाएं तो सुन्दर रचना है अकेले हम इट है मिल जाएं तो सुन्दर इमारत है जीवन का आनंद मिल जुल कर रहने में है चल कर देखा है अकसर मैंने अपनी चाल से तेज साहब परवक्त और तकदीर से आगे कभी निकल न सका जिसके पास अपने हैं वो अपनों से जगडते हैं जिसका कोई अपना नहीं वो अपनों को तरस्ते हैं न कल हम होंगे न कोई गिला होगा सिर्फ सिम्टी हुई यादों का सिलसिला होगा जो लम्हे हैं, चलो हस के बिता दे नजानी कल जिन्दगी का क्या फैसला होगा जन्म अपने हाथ में नहीं, मरना अपने हाथ में नहीं पर जीवन को अपने तरीके से जीना अपने हाथ में होता है मस्त रहो, मुस्कराते रहो, सब के दिल में जगहा बनाते रहो सबका खयाल रखो पर अपना भी खयाल रखो हमेशा मुस्कुराते रहो कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए